हेलो एवरीवन, देखिए आने वाले 20 जनवरी को Arunachal Pradesh सेलिब्रेट करेगा अपना 50वां नामकरण दिवस, मतलब कि it's a golden jubilee year celebration for Arunachal Pradesh. देखिए हुआ क्या था कि 1972 से पहले Arunachal Pradesh का नाम हुआ करता था North East Frontier Agency. Then finally Indian government ने ट्वेंटी ऑफ जनवरी 1972 को इस Arunachal Pradesh को यूनियन टेरिटरी डिक्लेयर कर दिया था। देन फाइनली आगे जाकर 20 फरवरी 1987 को, मतलब कि 1987 में इसे प्रॉपर स्टेट का दर्जा दिया गया था, मतलब कि इसे प्रॉपर स्टेट डिक्लेयर कर दिया गया था इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा। अब इसी 50वें नामकरण दिवस के अवसर पर रिसेंटली जो Arunachal Pradesh की गवर्नमेंट है उन्होंने Sanjay Dutt को एज अ अपॉइंट किया है brand ambassador, ठीक है। अब देखिए ये जो सेलिब्रेशन है वो 20 जनवरी से लेकर 20 फरवरी तक चलने वाला है। अब यहाँ पर Sanjay Dutt करेंगे क्या, तो देखिए Arunachal Pradesh की जो यूनिकनेस है, जो कल्चर है, ठीक है, इस कल्चर को प्रमोट करेंगे यहाँ पर, जिससे कि यहाँ का जो टूरिज्म सेक्टर है उसमें भी इंक्रीमेंट हो और यहाँ की इकोनॉमी में थोड़ा बहुत इंप्रूवमेंट हो। और साथ ही साथ यहाँ का जो यूथ है उनको ड्रग एब्यूजेस के बारे में अवेयर किया जाएगा, ठीक है। अब अगर बात करें Arunachal Pradesh की तो इसको प्रॉपर स्टेट डिक्लेयर किया गया था ट्वेंटी ऑफ फरवरी 1987 में, और ये तीन कंट्रीज से अपने बॉर्डर शेयर करती है, जैसे कि भूटान, म्यांमार और चाइना, ठीक है। यहाँ की जो पॉपुलेशन है वो लगभग 14 लाख के करीब है। और प्रेजेंट टाइम में यहाँ के जो चीफ मिनिस्टर है उनका नाम है पेमा खांडू और गवर्नर है प्रेजेंट टाइम में यहाँ के बी डी मिश्रा। आपको यहाँ पर सिंपल इतना बताना है कि नामदफा नेशनल पार्क किस स्टेट को बिलोंग करता है। लिखिएगा आंसर कमेंट सेक्शन में। I would like to read your answer.